जय माता दी दोस्तों, माता रानी आपकी सारी मुरादें पूरी करें और आप जीवन में खूब सारी तरक्की करें। इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में आपको हल्दी के चमत्कारी उपाय बताने वाली हूँ। सबके घर में बहुत आसानी से मिल जाने वाली सामान्य रूप से हल्दी जो होती है वो बहुत ही ज़्यादा बड़े बड़े कारनामे जो है वो दिखा देती है। जैसे अगर नहीं हो रही है आपकी शादी, उम्र जो है वो निकलती चली जा रही है, वैवाहिक जीवन में बहुत ज़्यादा परेशानी आ रही हैं, तो आपको क्या क्या उपाय जो हैं वो करना चाहिए, आइए आज के वीडियो में जान लेते हैं। अगर आपकी शादी की जो उम्र है वो निकल रही है, शादी नहीं हो रही है, तो आपको गाय को दो पेड़े, मतलब जो रोटी के पेड़े होते हैं वो दो पेड़े, उसके अंदर एक चुटकी हल्दी और चने की एक चुटकी जो दाल होती है वो उसी जो पेड़े हैं उसमें दबा के आपको रोज़ गाय को देना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपकी जो शादी है वो बहुत ही जल्दी हो जाती है, जो भी आपकी समस्याएं हैं वो दूर हो जाती हैं। साथ ही साथ अगर आप गुरुवार वाले दिन हल्दी जो है हल्दी से स्नान करती हैं तो भी आपकी जो शादी है वो बहुत ही जल्दी हो जाती है और बहुत ही सब गुण संपन्न लड़के के साथ जो है वो हो जाती है। करना क्या होगा, आपको एक चुटकी हल्दी जो है पिसी हल्दी वो आपको पानी में डालना है और आपको चौंसठ दिन तक उससे स्नान करना है। जो हल्दी से स्नान आप कर रहे हैं वो आपको गुरुवार वाले दिन करना है और जब आप मासिक धर्म से या पीरियड से जब आप गुजरती हैं उस समय आपको ये हल्दी वाला स्नान जो है वो बंद कर देना चाहिए। नॉर्मल पानी से आपको स्नान करना चाहिए, हल्दी डाल के स्नान जो है वो नहीं करना चाहिए। पीरियड्स वाले जो दिन है वो ख़त्म हो जाने के बाद आप फिर से हल्दी वाला स्नान जो है वो शुरू कर सकती हैं। साथ ही साथ केसर वाला दूध अगर आप शाम को पीती हैं उससे भी शादी जो है वो बहुत ही जल्दी हो जाती है। वैवाहिक जीवन में बहुत ज़्यादा मतभेद चल रहे हैं, पति पत्नी का आपस में बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े चल रहे हैं, किसी भी बात में आप उनकी तरफ नहीं होती हैं, वो आपकी तरफ नहीं होते हैं, बहुत ज़्यादा अगर समस्याएं हो रही हैं, मनमुटाव बहुत ज़्यादा बढ़ते चले जा रहे हैं, तो आपको रोज़ सुबह पूजा करते समय हल्दी का टीका जो है वो अपने माथे पे ज़रूर लगाना चाहिए। हल्दी का टीका अगर आप लगाती हैं तो पति पत्नी के बीच वैवाहिक जो संबंध है वो वो बहुत ही अच्छे से स्थापित हो जाते हैं। पति पत्नी की जो लड़ाई है वो नहीं होती है। कई बार क्या होता है, तालमेल अलग अलग मिलते हैं, पति कुछ और बोलते हैं, पत्नी कुछ और बोलती हैं, तालमेल जो है वो साथ नहीं बैठ पाते हैं, इसलिए लड़ाई झगड़े जो हैं वो बहुत ज़्यादा उत्पन्न हो जाते हैं। महिलाएं जो होती हैं उनको थोड़ी सी शांति रखना चाहिए। अभी क्या है, बहुत सारी माताएं बोलेंगे कि मैं शांति मैं ही क्यों रखूं, है ना। तो जो माताएं होती हैं गृहस्थ जीवन में, जो भी माताएं हैं वो बहुत ही ज़्यादा जिम्मेदार होती हैं अपने घर में माँ लक्ष्मी को लाने के लिए और अपने घर से माँ लक्ष्मी को भगाने के लिए। घर में जो भी शुभ कार्य हो रहे होते हैं या घर में जो भी लड़ाई झगड़े हो रहे होते हैं वो कहीं ना कहीं माताओं की देन होती है। बहुत सारी माताएं हैं जो रूठ जाएंगी, लेकिन सही बात ये है कि आप जब भी कुछ आपके कार्य जो हैं वो हो सकता है कि आप गलत तरीके से कर रही हो, इस वजह से घर में जो लड़ाई झगड़े हैं वो उत्पन्न हो रहे हैं। तो आपको क्या करना चाहिए, आपको अपने जो देखिए अगर कोई बात आप अपने पति की सुन लेती हैं तो उसमें आप छोटी बड़ी नहीं हो जाती हैं। साथ ही साथ हल्दी का जो टीका है वो अगर आप अपने मत्थे पे लगाती हैं, अपने माथे पे हल्दी का टीका स्थापित करती हैं तो आपके घर में लड़ाई झगड़े जो हैं वो समाप्त हो जाते हैं, खास करके पति और पत्नी के बीच में। इसलिए वैवाहिक जीवन में अगर आपको प्रेम चाहिए, वैवाहिक जीवन में शांति चाहिए, तो आप हल्दी का टीका जो है वो ज़रूर लगाइए। बहुत सारी माताएं होती हैं, उनको ऐसा लगता है कि जैसे बच्ची की शादी हो रही है, मान लीजिए जो भी माताएं बहनें हैं, अगर उनकी लड़कियां हैं, उनको शादी में बहुत ज़्यादा देर हो रही है या उनको पहले से ही, क्योंकि बहुत सारी देखो माताएं जो होती हैं उनको लगता है कि बेटी की जो शादी हो बहुत ही अच्छे घर में सुख संपन्न से हो जाए और कोई भी समस्या जो है वो ना हो और वैवाहिक जीवन जो है वो उनका बहुत ही ज़्यादा खुशहाल चले, कभी भी उनको किसी भी चीज़ की ज़रूरत जो है वो ना पड़े और कभी भी आ, मतलब उनके परेशानी जो है वो उनके ऊपर ना जूझें। इसके लिए भाई जो होते हैं उनको क्या करना चाहिए, जब भी बहन की शादी हो रही है, जब भी बहन ससुराल जा रही है, मतलब शादी के टाइम की मैं बात कर रही हूँ, जब बहन की शादी हो रही है, जब ससुराल जा रही है, उस समय गंगा जल आपको एक लोटा में लेना चाहिए, उसमें तांबे का सिक्का डालना चाहिए और हल्दी जो है वो एक चुटकी हल्दी उसमें डालना चाहिए। बहन के ऊपर से उतार के और आपको बहन के आगे जो है थोड़ा सा आगे चल के वहीं पर डाल देना चाहिए। ऐसा करने से वैवाहिक जीवन जो है वो सुखमय रहता है, कभी भी कोई भी परेशानी जो है वो नहीं होती है। लेकिन ये जो उपाय है ये आपको शादी के समय ही करना होता है। तो देख रहे हैं आप, छोटी सी सामान्य रूप से दिखने वाली हल्दी जो है वो आपके लिए कितनी ज़्यादा कारगर साबित होती है। अगर आपको भी कोई परेशानी है, कोई समस्या है, शादी में देरी हो रही है या आपकी कोई भी मतभेद चल रहे हैं या आपको कोई अन्य समस्या है, तो हल्दी का उपाय जो है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेहतर होगा। ज़रूर कीजिए इस उपाय को। अगर आपकी शादी नहीं हो रही है तो आप शादी को करने में इस उपाय का बहुत ही बड़ा योगदान होता है। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए। आज का वीडियो बस इतना ही। जय माता दी दोस्तों।